नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल IGNOU WALAY पर। और आपको पता है BHDLA 138 का क्वेश्चन पेपर हमने डिस्कस किया था। आज हम बात करेंगे कैसे उन क्वेश्चंस को आपको अटेम्प्ट करना है, धीरे-धीरे एक-एक करके सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। हो सकता है इस क्लास में सारे क्वेश्चन हम डिस्कस ना करें, क्योंकि मैं छोटी क्लासेस बनाने में ज़्यादा यकीन करता हूँ सिवाय बड़ी क्लास के। बड़ी क्लास लेते हो आप बोर हो सकते हैं, लेकिन छोटी-छोटी क्लास आपको जब भी 10-15 मिनट का समय मिलता है दिन में, आप उन क्लासेस को ले पाते हैं। तो छोटे-छोटे क्लासेस की सीरीज में आपका स्वागत है। फिर BHDLA 138 Hindi साहित्य इंडियन लिटरेचर कॉन्सेप्ट क्लास आप सभी मुझे जानते हैं, भली बात। चलिए क्लास को करते हैं शुरू। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जो कि प्रीवियस ईयर सवाल है, जून 2023 के पेपर का सवाल है। हो सकता है इस बार ये फिर क्या हो जाए, रिपीट हो जाए, तो क्यों ना हम इसे करें। चलिए करते हैं। पहला क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, that is आत्मकथा विधा क्या होती है। What is आत्मकथा, है ना, ऑटोबायोग्राफी, है ना। ऑटोबायोग्राफी यानी खुद के द्वारा खुद के बारे में लिखे गए कोई कथा, that is आत्मकथा। देखो आत्मकथा विधा क्या होती है, आत्मकथा को स्वचरित्र भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्वचरित्र। स्वचरित्र मतलब खुद के चरित्र की बात करना। गद्य साहित्य की क्या है, एक विधा है। इसमें लेखक स्वयं अपने जीवन के बारे में बताता है। एक तो लेखक क्या करता है, स्वयं लिखता है, और किसके बारे में लिखता है, अपने बारे में लिखता है, इसलिए इसे कहते हैं आत्मकथा। आत्मकथा क्या है, संस्मरण से अलग होती है। संस्मरण क्या है, किसी घटना को याद करके लिखना, है ना, वो संस्मरण है। आत्मकथा क्या है, पूरे जीवन की कहानी। संस्मरण में क्या होता है, जिसमें लेखक अपने आसपास के समाज, परिस्थितियों और घटनाओं के बारे में लिखता है। संस्मरण में तो आसपास के बारे में लिखता है, घटनाओं के बारे में लिखता है, लेकिन आत्मकथा क्या है, इसका केंद्र केवल लेखक स्वयं होता है, that is आत्मकथा। आपसे कई बार पूछा जाएगा संस्मरण और आत्मकथा में अंतर कहाँ है, तो आप कहेंगे सर अंतर यहाँ है कि आत्मकथा स्वयं की कथा है और संस्मरण में हो सकता है आसपास के लोगों की, घटनाओं की, समाज के बारे में भी जिक्र मिल जाए आपको। समझ में आया? आत्मकथा की कुछ पहली विशेषताएं, कुछ विशेषताओं की बात करें तो आत्मकथा में आपको कैसा दृष्टिकोण देखने के लिए मिलेगा, व्यक्तिगत दृष्टिकोण, यानी अपने बारे में क्या मिलेगी, कहानी मिलेगी। जीवन का वृत्तांत, लेखक क्या करता है आत्मकथा में अपने जीवन की जो भी घटनाएँ होती हैं, जो अनुभव होते हैं, जो विचार हैं, जो भावनाएँ हैं, उनके बारे में क्या करता है, चीजों को व्यक्त करने की कोशिश करता है। उतारना कुछ नहीं है, समझ लो, PDF टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना। बस समझने की कोशिश करो कि आत्मकथा में क्या-क्या नॉर्मली होता है। ईमानदारी की बात करें तो आत्मकथा लिखते समय लेखक को क्या रहना चाहिए, ईमानदार और सच्चा रहना चाहिए। अब मान लो आप हैं तो वास्तव में मक्कार इंसान, लेकिन अपनी आत्मकथा में लिख रहे हैं कि मैं दुनिया का सबसे ईमानदार व्यक्ति हूँ, तो ये गलत है। आत्मकथा शुड बी, आप कह सकते हैं, ऑनेस्टली लिखी जानी चाहिए, ट्रू होना चाहिए, उसमें जो भी वैल्यूज हैं वो ट्रू होनी चाहिए। भाषा, आत्मकथा की भाषा कैसी हो, सरल हो और सहज भाषा में लिखी जानी चाहिए अपनी आत्मकथा, क्योंकि आप लिख इसलिए रहे हैं ताकि दूसरों तक पहुंचे, और दूसरों तक तो तभी समझ में आएगी ना जब आप ईजी वे में लिखें।
आत्मकथा का उद्देश्य क्या है? पाठक को, पढ़ने वाले को, पढ़ने वाले को क्या करना, लेखक के जीवन के बारे में बताना, उसके अनुभवों से अवगत कराना, है ना। जैसे हम गांधी की ऑटोबायोग्राफी पढ़ते हैं, अभी मैं कुछ आपको एग्जाम्पल्स भी यहाँ पर दूंगा। फिलहाल आप इतना समझ चुके होंगे कि आत्मकथा होती क्या है। एक एक क्लास को दो दो बार देख लेंगे ना बिना नोट्स बनाए तो भी आपके लिए पेपर में इनफ होगा। जैसे <clears throat> सॉरी, आत्मकथा के कुछ प्रसिद्ध उदाहरण देखिए। महात्मा गांधी की सत्य के साथ मेरे प्रयोग, आपने सुना होगा, है ना। आत्मकथा है किसकी? महात्मा गांधी की सत्य के साथ मेरे प्रयोग, है ना। <clears throat> इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू की आपने सुनी होगी माई स्टोरी, इंग्लिश में है ये माई स्टोरी, हिंदी में कहते हैं मेरी कहानी। हरिवंश राय बच्चन की एक है क्या भूलूं क्या याद करूं, है ना, what to forget what to learn, है ना। इसके अलावा अमृता प्रीतम की एक कहानी है रसदी टिकट, रसदी टिकट। ये सब क्या है दोस्तों? ये सब इनकी महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, हरिवंश जी की और अमृता प्रीतम जी की क्या है ये आत्मकथा है। एग्जाम्पल आपसे पेपर में हो सकता है पूछे ना भी पूछे तो भी आप लिख के आएंगे, क्योंकि ग्रेजुएशन लेवल है, अच्छा पेपर अटेम्प्ट आपको करना है। कहानी समझ में आई? आप कहेंगे बिल्कुल सर। ये तो हो गई बात आत्मकथा की। अब हम बात करेंगे संस्मरण की। संस्मरण, संस्मरण जो शब्द है दोस्तों ये इस तरीके से बना है, देखो संस्मरण, है ना, यही तो है आपके संस्मरण की स्पेलिंग। देखिए इसमें दो शब्द है, एक है इसमें सा और एक है इसमें स्मरण, है ना। सा मतलब सहित, या फिर आप कह सकते हैं माध्यम से, ठीक। और संस्मरण का मतलब क्या होता है? याद करना, यानी एक ऐसी हिंदी की विधा जो याद करके या याद करने के माध्यम से लिखी जाती है। जैसे मेरे जीवन में कभी जब मैं पाँच साल के आसपास का था तो मेरे जीवन में कोई ऐसी घटना घटी जिसे मैं अब लिखना चाहता हूँ, तो जब उस घटना को याद करके मैं पेपर पे उकेर दूंगा उसे हम कहेंगे संस्मरण। देखो संस्मरण गद्य साहित्य क्या है? एक विधा है जिसमें लेखक करता क्या है, अपने जीवन के किसी विशेष अनुभव, याद रखना सारे अनुभव नहीं कि मैं बाथरूम में गीला हुआ था या फिर आप कह सकते हैं बाथरूम में क्या था, साबुन पड़ी थी उस पर फिसल के मैं गिर गई थी और उसे मैं लिख दूं संस्मरण हो जाएगा, नहीं। कोई विशेष घटना, कोई विशेष अनुभव, जैसे मेरी पहली चोट जब मेरे लगी, मैं पहली बार स्कूल में पहुंची, इस तरीके का व्यक्ति का वर्णन करता है। याद रखना किसी विशेष घटना का जब वर्णन करेंगे हम उसे कहेंगे संस्मरण। ये आत्मकथा से अलग होती है, क्योंकि आत्मकथा में नॉर्मली होता क्या है, मैं आपको कई बार बता चुका हूं दोस्तों। आत्मकथा में आपको ये देखने के लिए मिलेगा कि व्यक्ति जो लेखक है वो अपने जीवन को और अपने आप को केंद्र में रखता है, लेकिन संस्मरण में क्या होता है, किसी विशेष घटना की बात होती है तो इसमें समाज को भी इंक्लूड किया जा सकता है, आसपास के एनवायरनमेंट को भी इंक्लूड किया जा सकता है। ये बात आपको याद रखनी है। लेकिन आत्मकथा कहाँ सेंट्रलाइज होगी? आप पर, लिखने वाले पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कंटेंट पर हम आते हैं, संस्मरण के कुछ प्रमुख विशेषताएं। संस्मरण की विशेषताएं क्या होती हैं? संस्मरण में लेखक अपने जीवन के किसी एक विशेष अनुभव या घटना का वर्णन करता है। याद रखना, क्या ये हमेशा अनुभव विशेष होता है या फिर घटना विशेष होता है? किसी विशेष घटना का अगर जिक्र हम कर रहे हैं दैट इज संस्मरण।
व्यक्तिगत दृष्टिकोण, संस्मरण लेखक के व्यक्तिगत दृष्टिकोण से लिखा जाता है। याद रखो, संस्मरण कैसे लिखा जाता है? व्यक्तिगत दृष्टिकोण से लिखा जाता है। इसकी सच होने की संभावना बिल्कुल उतनी है जितनी हमारे देश में विकास की संभावना है आज के समय में, यानी कम। आप कह सकते हैं कम क्या है इसकी, व्यक्तिगत दृष्टिकोण होता है, क्योंकि यहाँ पर जो मुझे याद है वो मैंने लिख दिया। हो सकता है कई बार मैं कुछ चीजें भूल जाऊं और मैं उन्हें गलत लिख दूं, तो यहाँ पर आपको वस्तुनिष्ठता देखने के लिए मिलेगी। आप कह सकते हैं भावनात्मकता, संस्मरण में लेखक अपने अनुभव और भावनाओं को व्यक्त करता है, इसलिए इसके अंदर क्या होती है, भावनात्मकता होती है। जैसा उस समय उसने फील किया वैसा ही संस्मरण में दिखाने के लिए मिलेगा आपको, या देखने के लिए मिलेगा, सॉरी। आप मान के चलिए आपका वो घटना जो है वो दुखद है, तो आपके संस्मरण में आपको दुख देखने के लिए मिलेगा। अगर रोमांटिक घटना कोई घटी होगी तो रोमांस देखने के लिए मिलेगा। भाषा संस्मरण, भाषा जो होती है संस्मरण की कैसी होनी चाहिए, सरल सहज। मैंने आपसे कितनी बार कहा है, चाहे हिंदी की कोई भी विधा हो दोस्तों, हिंदी की यदि कोई भी विधा है तो उसमें ट्रिपल एस पद्धति आपको याद रखनी है। सरल, सहज और स्पष्ट भाषा का इस्तेमाल किया जाता है, है ना। कौन कौन सी? सरल, सहज, स्पष्ट और आप सुबोध भी कह सकते हैं। उद्देश्य की अगर बात करें, भाषा तो होगी सरल और सहज। संस्मरण लिखने का उद्देश्य क्या होता है? पाठक को क्या करना, अपने जीवन के अनुभव बताना। जैसे आपको पता है जो आत्मकथा लिखता है वो किस दृष्टिकोण या उद्देश्य से लिखता है कि लेखक लेखक ये चाहता है पाठकों तक मेरे जीवन की कथा पहुंचे, लेकिन अपने जीवन के अनुभव और घटनाओं किसके माध्यम से बताता है पाठकों को? संस्मरण के माध्यम से। समझ में आया दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं कहानी को लेकर। Suryakant Tripathi Nirala, most important question. Nirala साहब भी हम इन्हें कहते हैं, पूरा नाम है इनका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इतनी बात अगर आपको क्लियर हो गई है तो हम आगे बढ़ते हैं। निराला हिंदी साहित्य के एक महान रचनाकार माने जाते हैं। कहाँ के कवि हैं? छायावाद। छायावाद आपको पता है हिंदी भाषा में बहुत से काल हुए हैं, छायावाद है आपका। इसके अलावा आप देखना आधुनिक काल हिंदी भाषा में माना जाता है, है ना, और भारतेंदु युग माना जाता है। तो बहुत सारे युग बना दिए गए हैं हिंदी भाषा की रचनाओं के। तो छायावाद से संबंधित ये हैं। उनका जन्म कब हुआ? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म 21 फरवरी 1896 को इनका क्या होता है, सामान्यतः जन्म होता है 21 फरवरी 1986, सॉरी 1896, ठीक है। इसके अलावा कहाँ पर इनका जन्म होता है? बंगाल में क्या होता है, इनका जन्म होता है। निराला ने गद्य पद्य दोनों लिखे हैं, यानी इन्होंने कहानियां भी लिखी हैं और इन्होंने कविताएं भी लिखी हैं। उनकी रचनाओं में कविता, कहानी, उपन्यास, निबंध, नाटक, आलोचना। आलोचना आपको नहीं पता होगा, मैं आपको बताता हूँ। जब हम किसी चीज में कोई कमी निकालने की कोशिश करते हैं, किसी रचना में, किसी सामाजिक व्यवस्था में जब कमी निकालने के लिए कोई लेखन लिखा जाता है, दैट इज आलोचना, है ना, क्रिटिसिज्म आप कह सकते हैं। उनकी रचनाओं में आपको वेदना यानी दुख, संघर्ष, स्ट्रगल भी आपको देखने के लिए मिलेगा, विद्रोह देखने के लिए मिलेगा, साथ साथ आशावाद भी की आपको ऐसे कुछ भाव उनकी कहानियों में देखने के लिए मिलेंगे। उत्साह आप कह सकते हैं, ओज प्रोज से युक्त इनकी कहानियां या कविता नहीं होती, ज्यादातर दुख, पीड़ा और संघर्ष की कहानियां आपको इनकी देखने के लिए मिलेंगी। कहानी समझ में आई आपको इतनी? चलिए नेक्स्ट आप देख पा रहे होंगे निराला की प्रमुख रचनाएं। अब आप देखो इसमें मैंने हर तरीके की रचना के दो दो एग्जाम्पल आपको दिए ताकि आप पेपर में क्या कर पाएं, इन्हें आसानी से लिख पाएं। तो आप एक बात बताओ, कौन कौन सी आप इनमें से याद रख सकते हैं? देखो इनकी बहुत सारी फेमस कविताएं हैं, कविताओं में से आप कौन कौन सी याद रख सकते हैं जिनमें रिदम आपस में बन पा रही हो, कोई किस किस में रिदम बन पा रही है। यहाँ पर कविताओं में रिदम बनती है अनामिका गीतिका, है ना, अनामिका गीतिका। इसके अलावा आप बना सकते हैं क्या, एक इनकी कहानी बहुत बहुत फेमस है कविता कुकुरमुत्ता, नए पत्ते, आराधना। ये कुछ कुछ मेन मेन आपको क्या रखनी है, याद रखनी है। कहानियों की अगर हम बात करें, कहानियों में आपकी लिली सखी है ना, लिली सखी दोनों अलग अलग कहानियां हैं इनकी। इसके अलावा चतुरी चमार बहुत फेमस इनकी क्या मानी जाती है, आपकी कहानी मानी जाती है। उपन्यास में बिल्लेसुर बकरिया, एक ही इन्होंने उपन्यास लिखा है, वो आपके सामने है। निबंध इनके बहुत सारे हैं, जिनमें से चक्रव्यूह निबंध इनका बहुत ज्यादा क्या है, फेमस है। कहानी समझ में आई आपको, नहीं आई? सॉरी, चक्रव्यूह जो है आपका यहाँ पर ये नाटकों में माना जाएगा, ठीक है, ये नाटकों में हो गया आपका। इतनी बात आपको याद रहेगी। ये बहुत फेमस है पर याद रखना, ठीक है, ये मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्लास में फेमस क्यों है चक्रव्यूह वाला आपका, ठीक। अब निराला की कुछ खास बात जो आपके सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है, इनकी कहानियों की कविताओं में जब हम पढ़ते हैं, इनको गहराई से जानने की कोशिश करते हैं इन रचनाकार को, तो कुछ विशेष देखने के लिए हमें मिलता है। वो क्या विशेष पॉइंट है वो आपके सामने है। निराला की रचनाओं में आपको वेदना यानी दुख, स्ट्रगल देखने के लिए मिलेगा, विद्रोह देखने के लिए मिलेगा और आशावाद देखने के लिए मिलेगा। कहीं भी आपको मोटिवेशन देखने के लिए नहीं मिलेगा, जैसे उत्साह की भावना नहीं दिखेगी, आश्चर्य की भावना देखने के लिए नहीं मिलेगी। आप ये देखेंगे कोई समाज सुधारक की बात ये नहीं करते, ये बात करते हैं दुख, पीड़ा और संघर्ष की, ठीक है। वे हिंदी साहित्य के सबसे प्रगतिशील रचनाकारों में माने जाते हैं। कौन से प्रगतिशील रचनाकार? निराला की भाषा कैसी है, मैंने आपको बताया था, सरल, सहज और प्रभावशाली भाषा। वे अपनी रचनाओं में विभिन्न प्रकार के छंद और अलंकारों का इस्तेमाल करते हैं। छंदों में जैसे आपने सुना होगा कवित्त छंद, सवैये छंद, है ना, आपके दोहा छंद, इनका इस्तेमाल वो करते हैं। अलंकारों में लगभग सभी अलंकारों का इस्तेमाल ये कर चुके हैं। निराला को हिंदी साहित्य में उनके योगदान के लिए कई पुरस्कार मिले हैं, जैसे सबसे सबसे पुरस्, बड़े पुरस्कारों में पद्म भूषण इनको मिला 1961 में। इनका निधन कब हुआ? 1961 में हुआ। इसके अलावा कहाँ पर हुआ? लखनऊ में। जन्म कहाँ पर हुआ था? बंगाल में। निराला हिंदी साहित्य के एक अमर रचनाकार माने जाते हैं, क्योंकि इनकी रचनाएं लाइब्रेरी में भरी पड़ी हैं। उनकी रचनाएं आज भी प्रासंगिक है, आज भी लोग इनकी रचनाओं को पढ़ते हैं, पीएचडी लेवल पर इन पर रिसर्च करने की कोशिश करते हैं, यदि आप पीएचडी हिंदी से हैं। कहानी समझ में आई आपको? चलिए, तो ये एक लेखक आपके हो गए। साथ साथ आपके आते हैं हरिशंकर परसाई। हरिशंकर परसाई की अगर हम बात करें तो आप देखेंगे ये दूसरे लेखक हैं, है ना। हरिशंकर परसाई हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध व्यंग्यकार माने जाते हैं। आपने एक शब्द सुना होगा कई बार, व्यंग। व्यंग्य क्या होता है आप बताइए? व्यंग मतलब एक तरीके से मजाक बनाना या फिर किसी को कटाक्ष करना, एक ऐसी भाषा जो दूसरों की हंसी उड़ाए या फिर उसमें क्या निकाले, उनकी आलोचना करने की कोशिश करे इनडायरेक्टली, इसलिए व्यंग्यकार माने जाते हैं। इनकी ज्यादातर रचनाएं क्या करती हैं, कुछ चीजों पर व्यंग करने की कोशिश करती हैं और हास्यप्रद रचनाएं इनकी हैं, यानी इनकी रचनाओं को पढ़ के आपको हंसी का अनुभव हो सकता है। उनका जन्म कब हुआ? 22 अगस्त 1924 में हुआ, होशंगाबाद, मध्य प्रदेश, एमपी में इनका क्या होता है, जन्म होता है। परसाई ने अपनी रचनाओं में सामाजिक आर्थिक मुद्दों पर जितने मुद्दे हैं उन सब पर व्यंग किया है ना, कि किस तरीके की व्यवस्था हमारे समाज में है उस पर उन्होंने क्या किया, व्यंग किया। इसलिए इनकी रचनाओं में आपको हास्य देखने के लिए मिलेगा। कौन सा रस आपको देखने के लिए मिलेगा? हास्य रस आपको देखने के लिए मिलेगा। समझ में आया? चलिए इतनी बात अगर आपको क्लियर हुई हो तो हम आगे बढ़ते चीजों को समझेंगे। परसाई की प्रमुख रचनाएं, जैसे कौन कौन सी रचनाएं इनकी हैं? विकलांग श्रद्धा का दौर, हंसते हैं रोते हैं, ज्वाला और जल, पहला पत्थर, तेरी मेरी बात, तीसरा आदमी, गधे के पैर, है ना, ये तो हमारे मतलब का हो गया। चलो, श्रद्धा के फूल, है ना, बेईमानी की परत। तो इस तरीके से आपको ज्यादा नहीं, चार याद रखनी है, है ना, मेन चार रचनाएं आपको याद रखनी है। यहाँ पर पूरी एक लिस्ट मैंने आपको दे दी, वो भी सन वाइज, ये बहुत बड़ी बात है। आगे बढ़ते हैं चीजों को देखने के लिए। तो हरिशंकर परसाई जी की भी कुछ खास बातें रही हैं, जैसे परसाई को हिंदी साहित्य में उनके योगदान के लिए कई पुरस्कार दिए गए, जैसे उन्हें पद्म विभूषण दिया गया तो इन्हें साहित्य का सबसे बड़ा जो पुरस्कार लगभग माना जाता है आपका साहित्य अकादमी पुरस्कार। हालांकि साहित्य के क्षेत्र में ज्ञानपीठ पुरस्कार को सबसे बड़ा दर्जा दिया गया है, लेकिन ये पुरस्कार भी कम नहीं माना जाता आपका कौन सा साहित्य अकादमी पुरस्कार। इनका निधन होता है 1995 को, कहाँ पर? जबलपुर, मध्य प्रदेश में। ठीक, परसाई हिंदी साहित्य के अमर व्यंग्यकार माने जाते हैं। रचनाकार की जगह आप इनके लिए क्या इस्तेमाल करेंगे शब्द? व्यंग्यकार। उनकी रचनाएं आज भी पढ़ी जाती हैं, हंसाने रुलाने में बहुत ज्यादा क्या करती हैं, योगदान देती हैं, साथ साथ सोचने पर मजबूर करती हैं। कुछ लोग होते नहीं मजाक मजाक में ऐसी बात कह जाते हैं, तीन दिन तक याद रहती है, वही काम है किनका, परसाई साहब का। परसाई जी की रचनाओं को अगर देखें तो इनकी विशेषताओं में सबसे पहला क्या है, सरल और सहज भाषा, व्यंग्यात्मक शैली का इनका इस्तेमाल होता है, हास्य का अनुभव आपको होगा, सामाजिक आर्थिक मुद्दों पर क्या करते हैं ये बात करते हैं, और पाठकों को सोचने पर क्या करते हैं, मजबूर करते हैं। ये इनकी रचनाओं की कुछ खास बातें रही हैं। कहानी समझ में आई? चलिए, तो उम्मीद है ये क्लास आपको क्या आई होगी, समझ में आई होगी, मजा आया होगा इस क्लास में। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ फिर मिलेंगे ऐसी क्लासेस के साथ। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।